Hello friends and welcome to the Exams Made Simple and we are back again with the Hindu complete newspaper analysis for 24th of April 2021. तो 24 अप्रैल 2021 का the Hindu newspaper analysis देखते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि यूपीएससी prelims की Current Affairs Revision Series चल रही है, जिसको अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो अगर आप, अगर आपको लगता है कि आपका Current Affairs वीक है, इस साल के prelims के लिए इतना स्ट्रांग नहीं है, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट ईयर के लिए भी अगर आप चाहते हैं तो एक दो साल का Current Affairs तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आप थोड़ा एक हेड स्टार्ट लेना चाहते हैं तो you can join the series from the links given the description comment section below, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं आज के सवालों के साथ जिनका जवाब आपको देना है। पहला सवाल है, consider the following statements with respect to the National Green Tribunal. National Green Tribunal के रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स दिए आपको। पहला स्टेटमेंट कह रहा है it was established under the National Green Tribunal Act of 2010, यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट 2010 के अंतर्गत इसको बनाया गया था। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि the tribunal shall not be bounded by the procedure laid down under the Code of Civil Procedure 1908 but shall be guided by the principles of natural justice. तीसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि जो the tribunal should have at least 10 but not more than 20 judicial members and expert members jointly. तो आपको बताना है इनमें से कौन से स्टेटमेंट सही है। 1 and 2 only, 1 and 3 only, 2 and 3 only या 1 2 and 3। Question number 2 is Dandeli Wildlife Sanctuary is located in which of the following states? तो दांडेली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इनमें से कौन से स्टेट्स में लोकेटेड है आपको बताना है। Options are A Orissa, B Karnataka, C Jharkhand या D Uttarakhand. Question number 3 is Mars Oxygen in situ Resource Utilization Experiment MOXIE is a part of which of the following space program? आपको बताना है कि मॉक्सी यानी कि Mark Mars Oxygen in situ Resource Utilization Experiment इनमें से किसका पार्ट है। Options are A NASA's Perseverance mission, B Emirates Mars mission, C N S A's Tianwen 1 mission या सी एन एस एज तियान, ये दोनों एक ही ऑप्शन हो गए, तो कोई बात नहीं, इन्हीं तीन में से आप आंसर बता दीजिएगा। These are the 3 questions for you today, please do try to answer this question. बहुत आसान सवाल है, है ना। दो तो मैंने पूरा आपको पूरा मैंने ही पढ़ाया हुआ है, कोई भी चीज़ छूटी नहीं उनकी, चाहे एक आपका जो एनजीटी है, दूसरा जो आपका ये आ, कहना चाहिए मॉक्सी है, इसके बारे में कल भी मैंने आपको डिटेल में बताया था। तीसरा क्वेश्चन एक जो डांडेली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, जस्ट सर्च करके आप मुझे बताइए कि कहाँ पे लोकेटेड है, ठीक है ना। So let's see the map of the day. आज का जो मैप मैं ले रहा हूँ वो मैप है एक्चुअली Ethiopia का। क्यों Ethiopia का मैप ले रहा हूँ उसका रीज़न ये है कि अभी फिर से वो न्यूज़ में आया था और इसके पहले भी Tigray Region के कारण वो न्यूज़ में था। तो मैं आपको वो Tigray Region भी दिखाना चाहता हूँ ताकि अपना जस्ट रिवीजन हो जाए एक बार, और Ethiopia का जो ये इंपॉर्टेंट इशू है ये फिर से एक बार मैप के थ्रू मैं आपको बताता हूँ कौन कौन सी बॉर्डरिंग कंट्रीज हैं, ये अपन देख लेंगे, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले आपको जो बीच में डार्क पोर्शन है वो Ethiopia का पार्ट है। अपन पहले तो बॉर्डरिंग कंट्रीज़ में सबसे पहला जो पार्ट है वो बॉर्डरिंग कंट्रीज़ का आपको बता दूं कि Ethiopia कौन कौन सी कंट्रीज़ को बॉर्डर करता है। तो ये जो ऊपर कंट्री लिखी है, यहाँ पर नाम नहीं लिखा है इसका, लेकिन ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पे एक कंट्री बॉर्डर करे, तो इसको हम बोलते हैं Eritrea. This is the Eritrea, ठीक है ना। तो remember that this is Eritrea. This is second country जिसको हम बोलते हैं Djibouti. There there is second question country Djibouti, बूटी, जिबूटी, जिबूती, जो भी बोलना आपको। तो एरिथ्रिया हो गया, second is Djibouti. Third country is Somalia. Third country is Somalia, this is Somalia. Third country आपको सोमालिया दिख रही होगी। देन आप जैसे ही नीचे आओगे यहाँ पे fourth country, this is your Kenya. Kenya is the fourth country, ठीक है ना। This is Kenya, this is the fourth country which borders this. Then आपको एक कंट्री यहाँ पे साउथ सूडान दिख रही होगी, this is another country that touches border South Sudan, ठीक है ना। तो <clears throat> सोमालिया, केन्या, साउथ सूडान, ये तो इधर की कंट्रीज हो गई। और उधर मैंने आपको दो कौन सी बताई, एरिथ्रिया एंड जिबूती। फिर साउथ सूडान के ऊपर यहाँ पे आपको सूडान दिख रहा होगा, तो this is Sudan that also touches the border with the with this region, ठीक है ना। सूडान की कैपिटल आपको यहाँ पे Khartoum, this is the capital part of Sudan, Khartoum आपको दिख रहा होगा, ठीक है ना। ये आपको इंपॉर्टेंट है कि सोमालिया की मोगादिशु है, है ना। तो ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया भी हुआ है, कोई इसमें कोई वैसी बात नहीं है। तो ये तो कंट्रीज़ हैं बॉर्डर करती हैं Ethiopia को। कौन कौन सी? ऊपर मैंने बताया एरिथ्रिया, देन सेकंड मैंने आपको बताया जिबूती, थर्ड मैंने आपको बताया सोमालिया, फोर्थ मैंने आपको बताया केन्या, फिफ्थ मैंने बताया साउथ सूडान, सिक्स्थ मैंने आपको बताया सूडान, ठीक है ना। अब यहाँ पे अगर आप देखो तो ये, ये कौन सी वाटर बॉडी है, let me tell you about this water body. ये कौन सी वाटर बॉडी है, बहुत ईजी सवाल है आपके लिए, रेड सी, इसको बोलते हैं रेड सी। और अगर मैं आपसे पूछूं कि ये कौन सी वाटर बॉडी है जिसका नाम नहीं लिखा है, तो ये है Gulf of Aden, Gulf of Aden, ठीक है ना। और अच्छा आपके लिए एक सवाल ये है, कितनी बार मैंने मैप्स आपको बताया कि रेड सी, यहाँ पे रेड सी है, यहाँ गल्फ ऑफ एडन है, ये बीच में इसको कनेक्ट कौन करता है, ठीक है ना। तो this is a question to you कि which what connects the Red Sea with the Gulf of Aden. तो यहाँ पे आपको मैंने बता दिया कि यहाँ पे है रेड सी, यहाँ पे है गल्फ ऑफ एडन। आप मुझे बताइए क्या कनेक्ट करता है गल्फ सी को, गल्फ रेड रेड सी को गल्फ ऑफ एडन से, ठीक है ना। तो this is a question to you, please do tell me. अब अपन बात करते हैं Ethiopia की। तो Ethiopia में जो रिफ्यूजी मूवमेंट चल रहा है वो चल रहा है ये तिग्रे प्रोविंस में, नदर्न प्रोविंस है तिग्रे प्रोविंस, यहाँ पे याद रखिएगा। एंड इसके दो इंपॉर्टेंट सेंटर्स हैं जहाँ पर ज़्यादातर मून फाइटिंग चलती है। तो यहाँ पे एक मैकेले रीजन दिख रहा होगा और नीचे Amhara Region दिख रहा है, ठीक है ना। तो एक तो मैकेले रीजन है, मैकेले रीजन, और दूसरा Amhara Region. तो ये दोनों regions के नाम याद रखिएगा, these are the two important regions. और ये हमेशा न्यूज़ में भी रहते हैं because of these refugee conflicts and all. तो ये Tigray रीजन याद रखिएगा, नदर्न रीजन है आपका, Ethiopia का नदर्न रीजन है। और इसके दो इंपॉर्टेंट पार्ट कौन से मैंने बताया आपको, मैकेले बताया और दूसरा आपको Amhara Region बताया। एडिस अबाबा जो है ये Ethiopia की कैपिटल है, ये आपको पता होना चाहिए। Addis Ababa, this is the capital of Ethiopia, so please make sure you remember that as well.
ठीक है ना। तो ये मैप था, I hope you got clarity regarding the same. ये मैप आपको समझ में आ गया होगा, इंपॉर्टेंट मैप है इसलिए मैंने आपको बता भी दिया, पहले भी मैंने एक बार बताया था लेकिन आज फिर से इसलिए बताया क्योंकि ये इंपॉर्टेंट मैप है, ठीक है ना। मूव करते हैं न्यूज़ एनालिसिस पार्ट की तरफ। तो ये एक बहुत ही दुखद घटना ये हो गई कि मुंबई में विरार में एक हॉस्पिटल है जिसमें फायर हो गया एंड कोविड नाइन्टीन कुछ पेशेंट्स उसमें फायर के कारण से, मतलब कि ये एक तरीके से कहना चाहिए कि वो डबल पनिशमेंट एक तरीके से मिल रही है ऐसे लोगों को। एक तो already they are facing such a deadly disease, इतनी मतलब कहना चाहिए भयावह और बेकार कंडीशन हो गई है पूरे विश्व की, एंड भगवान करे कि जल्दी से जल्दी ये कंडीशन ठीक हो, जो लोग जहाँ फंसे हुए हैं वहाँ से वो बाहर निकल पाए। एंड मतलब कि एक बहुत दिनों से ऐसा लग रहा है जैसे एक दो साल से कोई अच्छी खबर ही नहीं सुन रहे हैं आदमी, है ना। So that thing should be over now and let let's all pray for the wellbeing of everyone, ठीक है ना। So let's pray for that. आगे मैं कुछ और न्यूज़ आइटम्स बता दूं आपको जो ऑलरेडी हम बताते हैं दूसरे न्यूज़पेपर्स की और दूसरे वेबसाइट्स की। तो यूनाइटेड नेशंस ने रिसेंटली रिलीज़ की second world ocean assessment report, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो आपको सवाल ये पता होना चाहिए कि second world ocean assessment report आया है, ठीक है ना। और ये रिपोर्ट कौन लेकर के आया है? यूनाइटेड नेशंस लेकर के आया है। तो second world ocean assessment report है, तो first world ocean assessment report भी आई होगी। तो ओशियन असेसमेंट रिपोर्ट वन जो थी वो पब्लिश हुई थी 2015 में, remember that that was published in 2015, ठीक है ना। अब ये सेकंड एडिशन आया है 2021 में। तो व्हाट दिस रिपोर्ट कंटेन्स, क्या क्या चीज़ें इस रिपोर्ट ने बताया है। तो पहली चीज़ जो रिपोर्ट बताती है वो बताती है कि the number of dead zones in the oceans have doubled. जो नंबर ऑफ डेड जोन्स हैं ओशियंस में वो डबल हो चुके हैं and they have increased from 400 in 2008 to 700 in 2019। तो डेड जोन्स जो हैं ओशियंस में वो बढ़ गए हैं। आपका सवाल मुझे पता है क्या है कि डेड जोन्स क्या है सर, ये तो बता दो, आगे वही बता दूंगा, don't don't worry about that. दूसरा पॉइंट जो रिपोर्ट बोलती है वो ये है कि 90% of the man mangrove sea grass and marsh plant species are facing extinction. जो 90% आपके कहना चाहिए कि मैनग्रोव सी प्लांट्स और uh, जो mangrove sea grass and marsh plants species हैं, they are facing extinction, ठीक है ना। So that is another case. Third है 30% of the seabird species are facing the threat of extinction. 30% जो आपकी सीबर्ड स्पीशीज हैं they are also facing the threat of extinction. Only 10% of the ocean have been explored and studied studied मतलब केवल 10% ओशियन का ही स्टडी किया गया है अभी तक। And with this minimal study scientist have found out that oceans are being degraded at huge level. तो केवल इस 10% की स्टडी में अगर साइंटिस्टों को ये पता लग गया है कि बहुत ज़्यादा डिग्रेड हो गया है ओशियंस एंड ऑल, तो सोचो अगर पूरी स्टडी हो जाएगी तो क्या हाल होगा, ठीक है ना। And the heat content of content of the oceans has more than doubled since 1990। जो हीट कंटेंट है ओशियंस का that has doubled more than That has more than doubled since 1990 and this has affected obviously the marine life. जो marine life है उसको अफेक्ट करेगा ही करेगा। अब जो डेड जोन वाला सवाल था, तो dead zone is common term used for hypoxia. Obvious सी बात है, हिपोक्सिया वैसे आपने ह्यूमन बींग्स के लिए पढ़ा होगा कि हिपोक्सिया की कंडीशन एक ऐसी कंडीशन है जिसमें जो ऑक्सीजन का लेवल है वो घट जाता है। तो ओशियन के अंदर वो जोन्स जहाँ पर ऑक्सीजन की सप्लाई कम है या ऑक्सीजन का लेवल कम है, they are known as hypoxic zones और द डेड जोन्स, ठीक है ना। सिंपली आपको रिमेंबर याद रखना है कि ऑक्सीजन की सप्लाई जहाँ जहाँ कम रहती है ओशियंस में, जिस जगह पे ऑक्सीजन की सप्लाई कम रहेगी, that is known as the hypoxic zone और द डेड जोन, ठीक है ना। दूसरा जो न्यूज़ मैं आपको बताना चाहता था आज का वो था Ethiopia recently declared emergency in the southern part of Amhara region as violence broke out in various parts. अब आपको पता चल गया कि मैंने क्यों आपको Ethiopia और अमहारा स्पेशली मैकेले और ये सारे रीजन्स दिखाए, क्योंकि ये न्यूज़ में भी आया है, पहले भी न्यूज़ में आया था, ऐसा नहीं कि अभी ये न्यूज़ में आया है, पहले भी न्यूज़ में आया था। ऐसी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है ना। तो ये आपको I hope you got clarity regarding the same, आपको समझ में आ गया होगा। एंड दिस इज दैट कि जो आपका Amhara Region है वहाँ पे डिक्लेयर किए गए, इमरजेंसी डिक्लेयर की गई है। And the violence in Ethiopia has been increased and insecurity is extending beyond war hit Tigray region of Ethiopia. मतलब आपको सबको पता है कि Tigray Region में ऑलरेडी वॉर जोन है, है ना, रेबल्स हैं यहाँ पे, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी चल रही है, रेफ्यूजी जोन्स चल रहा है, तो ये ऑलरेडी कंडीशन ख़राब है। Amhara Region में फिर से इस तरह से इमरजेंसी करना, और वो भी तब जब नेशनल इलेक्शन ऑलरेडी प्लान्ड है, ठीक है ना। तो दीज आर द थिंग्स। थोड़ा एक और चीज़ करना आप लोग, Ethiopia के जो लीडर हैं वो न्यूज़ में क्यों थे रिसेंटली, आप मुझे बताइएगा। कोई अवार्ड मिला था उनको, इथियोपियन लीडर को, please do tell me that also. अगर आप बता सकें कमेंट सेक्शन में तो बहुत अच्छा होगा। तीसरी जो न्यूज़ है वो है NASA recently launch the SHIELDS mission from the White Sands Missile Range New Mexico. तो एक वाइट, आपकी वाइट सैंड्स मिसाइल रेंज है न्यू मैक्सिको में, जहाँ से नासा ने शील्ड्स मिशन लॉन्च किया। And this mission is to study the interstellar particles in the heliosphere. याद रखिएगा, हेलियोस्फीयर में इंटरस्टेलर पार्टिकल्स को स्टडी करने के लिए, बेसिकली इंटरस्टेलर पार्टिकल्स को स्टडी करने के लिए हेलियोस्फीयर में ये मिशन लॉन्च किया गया है। Make sure you remember this, heliosphere में से इंटरस्टेलर पार्टिकल्स को स्टडी करने के लिए शील्ड्स मिशन लॉन्च किया गया है। शील्ड्स का फुल फॉर्म क्या है? Spatial heterodyne intero interferometric emission line dynamics spectrometer. याद रहे तो ठीक है, नहीं रहे तो यूपीएससी ज़्यादातर जो सवाल पूछेगा इसमें वो पूछेगा शील्ड्स मिशन किसका मिशन है, या तो पहला, या शील्ड्स मिशन किससे रिलेटेड है, ठीक है ना। तो दोनों ही आपको पता है कि ये नासा का मिशन है। दूसरी चीज़ जो आपको बताना है वो है कि interstellar light, light from interstellar particles in the heliosphere, ठीक है ना, study the light from interstellar particles from heliosphere. तो ये आपको बिल्कुल बेसिक याद रखना है, ठीक है ना। I hope you will remember this basic fact and these two facts.
आगे मूव करते हैं न्यूज़ एनालिसिस में, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स हैं जिसको कि हम जानना चाहते हैं। तो लास्ट ईयर आपको पता होगा कि स्टरलाइट प्लांट न्यूज़ में था, है ना। तो Chief Justice of India Sharad A Bobde on Friday voiced anguish at Tamil Nadu's objection to reopening the Vedanta's Sterlite copper plant. तो सिंपल यहाँ पे आप याद रखिएगा, वेदांता का स्टरलाइट कॉपर प्लांट है, ठीक है ना, जो थूटुकुडी में है, ठीक है ना, तो जो कि थूटुकुडी में है, तो ठीक है, ये रिमेंबर याद रखिएगा इस चीज़ को। आ, कहाँ पर है ये, थूटुकुडी में, एंड तमिलनाडु में है स्टरलाइट प्लांट, वेदांता का कॉपर प्लांट है। ये भी एक बहुत बेसिक फैक्ट है जो कि याद रखना है आपको, ये कॉपर प्लांट है, ठीक है ना। तो make sure you remember that this is the copper plant, ठीक है, बंद कर दिया गया था लास्ट ईयर को। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स है जिसके बारे में को डिस्कस करना है। तो you can move ahead with me, आप मेरे साथ आगे बढ़ जाइए। तो यहाँ पर आपको एडिटोरियल सेक्शन में एक एडिटोरियल है जो कि हम डिस्कस करेंगे, written by Kamal Haasan, arise and rejuvenate the third layer of the governance, ठीक है ना। सो अब आपको आज पता होगा ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल है, today is twenty fourth of April, so this is the Panchayati Raj day. आज जो है वो आपका पंचायती राज दिवस भी है, Panchayati Raj Day भी है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल। आज दो तीन चीज़ें एक्चुअली में, Kesavananda Bharati case twenty fourth of April nineteen seventy three आप सबको पता होगा। Then twenty fourth April is the birthday of Sachin Ramesh Tendulkar, तो सचिन रमेश तेंदुलकर का बर्थडे भी है। तो ये सारी चीज़ें आज के दिन ही हुई थी, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैपनिंग डे है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल, काफ़ी इंपॉर्टेंट डे है। अब यहाँ पे सबसे पहले ऑथर ने क्या बोला है कि एक्चुअली पंचायती राज के लिए कैसी जर्नी थी वो चीज़ पहले डिस्कस की है। तो ऑब्वियस सी बात है, महात्मा गांधी ने कहा था go back to villages, village panchayat की बात की थी। महात्मा गांधी का काफ़ी ज़्यादा एक पुश रहता था टूवर्ड्स, मतलब कि जो Panchayati Raj Institutions है उनके रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा पुश रहता था, ठीक है ना। तो आ, किसी तरीके से शुरुआत कैसे की, 1884 में मद्रास लोकल बोर्ड्स एक्ट पास होता है। यहाँ पे एक्चुअली कमल हसन ने जो टारगेट किया वो तमिलनाडु रीजन को टारगेट किया है, उसी के बेसिस में ही आ, ये पूरा आर्टिकल भी लिखा गया है। तो एक्चुअली में उन्होंने बताया है किस तरीके से 1884 में मद्रास लोकल बोर्ड्स एक्ट आया था और ब्रिटिशर्स को इस समय ये समझ में आ गया था कि जब तक आप लोकल्स को पावर नहीं दोगे तब तक उनके ऊपर राज करना बहुत कठिन है। You can not rule them until you मतलब रूल थ्रू लोकल मीन्स और यू रूल लोकली, ठीक है ना। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी। अब यहाँ पर जो दूसरी चीज़ ऑथर ने बोली है वो ये बोली है कि इसके बाद कैसे घड़ी आगे बढ़ी। इसके बाद ऐसे बढ़ी कि 1920 में ग्राम पंचायत लॉ है, advent of gram panchayat laws in 1920, जहाँ पे 25 साल से ऊपर के लोगों को ये पावर दिया गया कि they have right to vote and choose their panchayat members. 1920 में ग्राम पंचायत लॉज आ गए थे, ठीक है ना।
फिर तीसरी जो चीज़ इंपॉर्टेंट हुई ये सारी चीज़ कि 1992 के बाद फिर जब सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट, यानी कि जो पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज़ के रिगार्डिंग एक्ट है जिसने कि लोकल गवर्नेंस की शुरुआत की इंडिया में, this is how the process has moved forward, जिस तरीके से इस तरीके से एवोल्यूशन आप बोल सकते हैं कि हुआ है इन चीज़ों का, ठीक है। तो this was the basic history traced by the author. उसके बाद अब ऑथर ने बोला है कि किस तरीके से लोकल व्यक्ति अगर चाहे, देखो लोकल्स को सबसे प्रॉब्लम्स पता रहती है and they know the best solutions as well. तो वही चीज़ ऑथर ने बोली है कि लोकल्स के पास अगर पावर रहे तो they can do very good things, वो ज़्यादा अच्छे हैं। This is the ideal platform, है ना, कि अगर आप देखो तो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के पास ऑलरेडी बहुत सारे काम है कि वो लोकल लेवल की प्रॉब्लम्स को दूर कर सकें। तो ऐसे में लोकल गवर्नमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं ऑलरेडी, है ना। तो that for that reason local government provide a great platform for the local issues to be handled, ठीक है ना। यहाँ पे ऑथर ने और चीज़ें बताई, कुछ प्रॉब्लम्स भी बताई हैं, जैसे कि यहाँ पे कुछ अच्छी चीज़ें, जैसे कि according to the rules framed by the Tamil Nadu government it is mandatory that Gram Sabha meet at least four times in a calendar year. अब जैसे क्या होता है कि जैसे अपने लोकल लेवल पे पंचायत चाहे तो रूल्स बना सकते हैं कि हम चार बार मिलेंगे, पांच बार मिलेंगे, हम ऐसा करेंगे, मीटिंग्स डिस्कस करेंगे, चीज़ें इशूज़ डिस्कस होंगे। तो ऐसे में क्या होता रहता है ना कि अगर आप इस तरीके से डिस्कस करते रहे तो चीज़ों को और मतलब कि उनके वेलफेयर के लिए काम करते रहो तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा डेवलपमेंट हो जाता है लोकल लेवल पे इन सारी चीज़ों में। तो ये सारी चीज़ ऑथर ने बोली है। देन इसके अलावा ऑथर ने अब प्रॉब्लम्स रियलिटी बताना शुरू किया। तो रियलिटी ये है कि आज भी जो पंचायत हैं, जो म्यूनिसिपैलिटीज़ अपनी फुल पावर में काम नहीं कर रही हैं। बहुत सारी जगहें ऐसी है जहाँ पे इलेक्शंस नहीं हो। आप प्रॉब्लम्स लिखते जाओ, many places are there where there are no elections, जहाँ पे इलेक्शंस नहीं होते, जहाँ मीटिंग्स नहीं होती। Third important problem is the financial problem, finance की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, जो ऑटोनॉमी मिलनी चाहिए वो ऑटोनॉमी नहीं मिलती है, ठीक है ना। देन uh, इसके अलावा और क्या इशूज़ हैं, इसके अलावा सबसे बड़ा इशूज़ है कि जो विमेन को रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए था। जैसे आज भी क्या इशू होता है कि विमेन की सीट्स तो रिजर्व्ड है, विमेन को पावर भी दे दी जाती है, लेकिन दिक्कत क्या होती है कि नाम की पावर विमेन के पास रहती है, लेकिन रूल उसके थ्रू कौन करता है, जो उसके घर के पैट्रियार्कल हेड्स रहते हैं, तो they are actually ruling. So इस तरीके के इश्यूज बहुत सारे देखें तो दीज आर द लैकुने और दीज आर द कहना चाहिए bottlenecks which are still faced by the third tier और द कहना चाहिए कि जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में जो इशूज़ आ रहे हैं ये सारे इशूज़ हैं। और अगर आपको एफिशिएंसी चाहिए, if you want to strengthen the, if you want to have efficiency in the local government और Panchayati Raj system, then you need to strengthen your Gram Sabhas, क्योंकि जो बेसिक यूनिट है वो ग्राम सभाज है, है ना, बेसिक यूनिट तो ग्राम सभा है, तो you need to strengthen the Gram Sabhas.
Second thing what you need to do is, देखो ये भी लिखते जाना, ये सोल्यूशंस है। ग्राम सभा को आपको स्ट्रेंथन करना है। दूसरा, you have to have meetings continuously, hold online panchayat meetings. अगर जैसे कोविड का टाइम, आप, आप बोलोगे कोविड के टाइम में कौन मिलेगा, तो भाई ऑनलाइन पंचायत मीटिंग स्टार्ट करो। Form ward committees, ward committees बनाओ जो कि वार्ड लेवल पे जाएं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर बताऊं कि मैं वार्ड नंबर 10 में रहता हूँ, 11 में रहता हूँ या 15 में रहता हूँ, जो भी है, तो अब मेरे वार्ड के लिए एक वार्ड कमेटी होनी चाहिए जो कि बताएगी कि मेरे वार्ड में क्या इशूज चल रहे हैं। ऑब्वियसली बात है, ज़्यादा बेटर सोल्यूशन है ना ये। अगर मेरे वार्ड पे एक कमेटी स्पेसिफिकली मेरे वार्ड के इश्यूज़ को देख रही है तो कितने अच्छे से वो काम कर सकती है। सारे इश्यूज, रोड नहीं बनी है, नाली खुदी हुई है, सब बता देंगे। एंड वार्ड कमिटीज़ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल, अहम रोल हो जाता है फिर ऐसे में। तो these are the solutions given by the author. Then ensure decent remuneration to panchayat chiefs, panchayat chiefs का रिम्यूनरेशन ठीक हो एंड काउंसलर्स का। And bestow the Gram Sabha with the power to revoke the appointed members and representative. यहाँ पे ऑथर ने एक और सजेशन ये दिया है कि रिवोक करने की पावर भी होनी चाहिए, ताकि रिवोकेशन का डर रहता ना जो, उससे काफ़ी लोग ठीक काम करने लगते हैं। तो these are the steps which are mentioned by the author that will ensure the real growth in the state. तो ये कुछ स्टेट के लिए, पंचायत के लिए, थर्ड टीयर के लिए कहना चाहिए कि कुछ सोल्यूशंस हैं which have been provided by the author in this article. I hope you will try to remember these as well from your side, इनको याद रखिएगा, है ना। <clears throat> तो these are the solutions given by the author. आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स हैं जिनके बारे में हमको डिस्कस करना है। You can move ahead with me. BRO reports glacial break, glacier break in Uttarakhand. BRO यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। तो इन्होंने बताया कि there has been a glacial break in the Sukma Sumna area. याद रखिएगा सुमना एरिया है जो कि which is located close to the Indo China border in Uttarakhand. तो सुमना, अगर ये लोकेशन पूछे ना, सुमना लोकेशन, तो Sumna location is located where? It is located in the located close to the India China border in the Uttarakhand region. तो उत्तराखंड रीजन में है, तो इसको याद रखिएगा। बीआरओ का आप सबको पता होना चाहिए कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आती है। याद रखिएगा BRO comes under the ministry of defence, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़। दूसरी चीज़, बॉर्डर एरियाज में तो रोड बनाने का काम करते ही करते हैं, ये कुछ नेबरिंग कंट्रीज में भी बनाने का काम करते हैं, नेबरिंग कंट्रीज में भी रोड्स बनाने का काम करते हैं, सिर्फ इंडिया में बॉर्डर में नहीं बनाती है, नेबरिंग कंट्रीज में भी बनाते हैं। तो आपके लिए सवाल मेरा ये है कि कौन कौन सी नेबरिंग कंट्रीज है जहाँ पर कि ये रोड्स का कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, ठीक है। तो this is a question to you, please do tell me in the comment section below. एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके लिए और बता दूं कि इसके जो फॉर्मेशन हुई थी 1960 में हुई थी, 1960 में, आप चेक भी कर लीजिएगा एक बार, बट आई थिंक 1960 में इसका फॉर्मेशन हुआ था। Please make sure you remember this as well, 1960 में इसका फॉर्मेशन हुआ था। आगे मूव करते हैं, देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स है जिसके बारे में डिस्कस करना है।
आगे मूव करते हैं। सो यहाँ पे ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है जो मैं बताऊँ आपको। आगे मूव करते हैं। कोविड बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, आप लोग अपना प्लीज़ ध्यान रखिएगा एंड थोड़ा मतलब कि बी सेफ है ना। Times are really not good है ना, these times are not good, तो please be safe. Protest in Myanmar ahead of the ASEAN में। अब म्यांमार में प्रोटेस्ट चल रहा है, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि वहाँ पे कू कर दी गई थी और जो नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी यानी कि जो वहाँ पे इलेक्टेड गवर्नमेंट थी उसको हटा दिया गया था। तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ की जो जनता है वो वहाँ पे उसने कू किया हुआ है। एंड कू तो है, अब यहाँ पे कू करने का मतलब क्या है, क्योंकि आसियान की मीटिंग होने वाली है, ठीक है ना, आसियान की मीटिंग होने वाली है और उसके पहले आसियान का मेंबर भी है म्यांमार, आप सबको ये पता होना चाहिए आसियान का मेंबर है म्यांमार, तो उसके पहले ये वहाँ पे प्रोटेस्ट चल रहे हैं ना, in order to boycott this ASEAN summit type of thing, और to get in order to garner the support for the मतलब कि जो एंटी कू प्रोटेस्ट है उनमें उनके लिए सपोर्ट गार्नर करने के लिए। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़े से फैक्ट बता दूँ, जैसे आसियान क्या है, आसियान का फुल फॉर्म है association of South East Asian Nations, है ना। It's a regional organisation which is established to promote the political social stability and rising tensions among the Asia's Pacific post colonial state. मतलब कि एशिया पैसिफिक स्टेट्स में जो भी इश्यूज हैं उनको दूर करने के लिए कहना चाहिए, जो भी आपके South East Asian nation है पॉलिटिकल और वो प्रमोट करने के लिए और इकोनॉमिक बेनिफिट के लिए आसियान को बनाया गया था। आसियान का जो मोटो है वो है one vision one identity one community, one vision one identity one community. और आसियान डे एट्थ अगस्त को सेलिब्रेट किया जाता है। ASEAN day celebrated on eighth of August, इसको भी आप याद रखिएगा। एंड आसियान का जो सेक्रेटेरिएट है वो इंडोनेशिया जकार्ता में, the secretariat of ASEAN is in Indonesia Jakarta. And member nations में आपके Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar, Cambodia, these are the ten members, दस मेंबर कंट्रीज हैं जो कि इसकी मेंबर हैं, ठीक है ना। और 1967 में ASEAN was established, ASEAN establish कब हुआ था? 1967 में। एंड तब आसियान डिक्लेरेशन साइन किया गया था। ASEAN declaration was signed in 1967 और this was the Bangkok declaration, ठीक है ना, द बैंकॉक डिक्लेरेशन था और बैंकॉक डिक्लेरेशन के थ्रू 1967 में आसियान को बनाया गया था। तो please make sure you remember this as well, इसको भी आपको याद रखना है, ठीक है। और ये सारी चीज़ आपको पता होगी कि यहाँ पे क्या क्या है। 1997 में आसियान विजन 2020 भी लिया गया था। 2003 में बाली कॉनकॉर्ड हुआ था, ठीक है ना, ये भी आप याद रख सकते हैं। तो these are the basic fact जो कि आप याद रख सकते हैं, ठीक है।
आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स है जिनके बारे में हमको डिस्कस करना है। तो you can move ahead with me, यहाँ पे आप मेरे साथ आगे बढ़ सकते हैं। Japan to host joint drill with US and France. Japan जो है वो जॉइंट ड्रिल करेगा यूएस और फ्रांस के साथ। तो ये पहली बार है जो इस तरह की ड्रिल की जा रही है यूएस फ्रांस एंड जापान, ठीक है ना। तो अगर आपसे यूपीएससी इस तरह का क्वेश्चन पूछता है कि यूएस फ्रांस एंड जापान ने अभी तक कोई भी जॉइंट ड्रिल नहीं की है, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि अभी ये जॉइंट ड्रिल के लिए उन्होंने एग्री कर लिया है। एंड ये एक्चुअली जॉइंट ड्रिल करी क्यों जा रही है, so this is being done actually in order to counter the Chinese rise. जो चाइना का जो राइज है ना उसको काउंटर करने के लिए ये ड्रिल की जा रही है। So this is done in order to counter the Chinese rise, ठीक है ना। This is the first ever this type of military drill between Japan, France and USA. Russia starts pulling from pulling troops from the Ukraine border. तो रशिया जो है वो यूक्रेन बॉर्डर से ट्रूप्स को पुल कर रहा है। And these are the some good steps जो कि वहाँ पे जो टेंशन है यूक्रेन और रशिया के बीच उसको कम करेंगे। यूक्रेनियन प्रेसिडेंट जो वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की है, he has welcomed this announcement from Russia, he has welcomed this announcement from Russia. Now यहाँ पे ही थैंक्ड NATO also. तो NATO के बारे में थोड़ा सा फैक्ट बताना बनता है। NATO stands for North Atlantic Treaty Organization, है ना, याद रखिएगा। एंड तीस इसमें मेंबर कंट्रीज हैं, North American and European countries मिला लो तो तीस मेंबर कंट्रीज हैं। And this organization implements the North Atlantic Treaty that was signed on the fourth April 1949। चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को नॉर्थ अटलांटिक या वॉशिंगटन ट्रीटी आपको इसको बोलते हैं, वॉशिंगटन ट्रीटी बोला जाता है, इसको इम्प्लीमेंट करने का काम करता है, ठीक है ना। अगली जो चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये तीस मेंबर है, तीसवां मेंबर कौन है आपको पता होना चाहिए अभी इसका, नॉर्थ मैसेडोनिया, याद रखिएगा रिपब्लिक ऑफ नॉर्थ मैसेडोनिया इसका तीसवां मेंबर है, थर्टीएथ। ट्वेंटी नाइन्थ है मॉन्टीनीग्रो, और इसका जो हेडक्वार्टर है याद रखिएगा वो एवेयर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है, ठीक है ना, याद रखिएगा the headquarter is in Evere Brussels Belgium, ठीक है। So this is another thing which you can remember. So these are the basic facts regarding NATO. I hope you will remember them. I hope you got clarity regarding them. आगे मूव करते हैं, देखते हैं क्या कोई और इंपॉर्टेंट न्यूज़ आइटम्स हैं। I R D A I, तो ये तो मैंने कई बार बताया हुआ है ना आप लोगों को, I R D I Insurance Regulatory and Development Authority of India. तो आपके लिए सवाल ये है कि I R D I के बारे में आपको जो जो भी चीज़ें याद हैं, जो भी चीज़ें याद हो, इसका हेडक्वार्टर अगर याद हो, फॉर्मेशन ईयर याद हो, बता देता हूँ मैं आपको, ये हिंट देता हूँ, 1995 के बाद इसका फॉर्मेशन है, ठीक है ना, 1995 के बाद फॉर्मेशन है। तो अगर आप बताओ तो बढ़िया रहेगा I R D I. So that is it for the day. I hope you like our video. Please do like and subscribe. Keep loving us, keep sharing us. Thank you and have a nice day.